हाई एवरिवन दिस इस दीपक, वेलकम टू स्टडी अलोन फ्रेंड्स आज की सेशन में हम लोग बात करेंगे रूट वर्ट्स का पार्ट फाइफ पार्ट फाइफ रूट वर्ट्स का जो है जो सेशन चल रहा है 1, 2, 3 and 4 पार्ट मैंने अपलोट कर दिया है आप उसको जाकर पहले वाच कीजिए उसमें जो जो रूट वर्ट्स हैं उनको समझिए और एक कॉपी बनाएए और उस वोकैब को अच्छे से त्यार कीजिए ताकि आपको एक्जाम में वोकैब याद करने में मेमराइज करने में कोई दिक्कत ना हो तो फ्रेंड्स सेशन को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लिट सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर लें आप तक बहुत जल्द पहुंच जाए आसानी से पहुंच जाए तो फ्रेंड्स वीडियो के अंतक बने रहें और इस सेशन का मजा लें तो friends आते हैं वीडियो को start करते हैं तो friends root words, root words का part 5 आज हम लोग discuss करेंगे मैं दीपक इस session को लेकर आ रहा हूँ आपका study alone education में बहुत स्वागत है तो friends पहले root word, root words वो होता है कि एक based word होता है उस पर depend बहुत सारे vocab होते हैं, words होते हैं उसको हम लोग discuss करते हैं इससे पहले four part हैं, please आप लोग उसको जाकर watch कीजिए देखिए उसको तो session का पहला word है कुमूल, क्या है? कुमूल, c-o-m-u-l, कुमूल, कुमूल, means होता है mass, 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 heap एक जगह पर पुरा जम्मा हो जाना कुछ, कुछ चीज जम्मा हो जाना तो आए इस पर कौन-कौन से word depend है, कौन-कौन से vocab बन सकते हैं, देखते हैं accumulate, accumulate, together और pile up, pile up करके रखना, pile up करके रखना एक जगह, एक कठा करके रखना, together एक साथ रखना, किसी चीज को एक साथ रखना उचको क्या बोलेंगे? accumulate, friends आए, second word में, आते हैं हम लोग cumulative, cumulative, यह accumulate and cumulative, यह हम लोग words को बहुत जादा बार देखते हैं अपने comprehensive में, या कोई भी अगर synonyms, antonyms आ गया, तो उसमें बहुत सारे exam में, IBPSPO में, SBIPO में, NCDS में, SSC में, बहुत सारे exam में यह word repeat हुए हैं, तो आए इसका मतलब देखते हैं, gradually binding up, gradually binding up, binding करके रखना as, as gradually, okay friends, that means cumulative, आते हैं friends, next है cycle, क्या है friends, cycle, cycle, CYCL, cycle, cycle means circle, circle या ring, एक ऐसा circle या कोई ring, okay friends, आते हैं by cycle, इस पर क्या word बना by cycle, a vehicle, एक गाड़ी with two wheels, जिसके two wheels हो, जिसके दो चक्के हो, उस गाड़ी को क्या बोलेंगे, by cycle, by means two होता है, क्या है, by means two होता है, okay, हाते है friends, next में cycle, क्या है cycle, a sequence that is repeated, repeated, okay friends, a sequence, एक sequence हो, एक sequence हो, वह repeat होता हो, repeat होता हो, repeat होता हो, बार बार घुमता हो, उसको क्या बोलेंगे, cycle, okay friends, next word आते हैं हम लोग, cyclone, क्या, cyclone, तो हम लोग जानते हैं कि cycle, cycle means क्या होता है, round and round and round, okay friends, to cyclone means क्या हो गया, storm, a storm with cycling winds, एक storm, एक बिजली, जो की, हावा, हावा को circle करते, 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 बन जाए, उसको क्या बोलेंगे, cyclone, a storm, a storm with cycling, cycling, cycling winds, winds को cycle करते, करते, वो स्टोर में बन जाए, आये friends, next है, third number हम लोग का root word है, dia, dia इसको पढ़ सकते हैं, dia, okay friends, dia, तो इसका मतलब क्या होता है, through, किसी के जरिये, between, के बीच में, apart, उसका part हो सकता है, या across, उसके चारोत तरफ हो सकता है, है, उसके across हो सकता है, okay friends, first word हम लोग देखते हैं, डाया पर जो depend है, that is diabetes, diabetes, disease, इसका मतलब देख लेते हैं, disease characteristics, वो disease जिसकी विशेशता क्या हो, by excessive thirst, बहुत ज्यादा प्यास लगता हो, क्या friends, बहुत ज्यादा प्यास लगता हो, and discharge of urine, और बहुत ज्यादा urine का जो मूत्र है, उसका discharge होता हो, तो उसको क्या बोलेंगे, diabetes, हम लोग अक्सर देते हैं, diabetes के मरीज लोग को बहुत ज़्यादा प्यास लगता है और बहुत ज़्यादा वो लोग toilet जाते हैं तो friends आगे हम लोग आते हैं diagnosis हम लोग हम लोग का next word है diagnosis diagnosis means क्या understanding a condition understanding a condition by going through a detailed review of symptom कोई रोक का कोई symptom का detail review करना detail review करना उसको क्या बोलेंगे उस उस आदमी को उस person क्या बोलेंगे diagnosis diagnosis एक process किसी रोक को बहुत अच्छे तरिक से detail detail ढंक से समझना उस क्या बोलेंगे diagnosis ओके friends निश्ट आते हैं dialogue बोलते हैं यार क्या dialogue मार रहे हो तो conversation between two people जब दो people आपस में conversation करते हों बात करते हों तो उसे क्या बोलेंगे dialogue next आते हैं डिक्ट क्या friends डिक्ट डिक्ट मेंस होता है speak बोलना क्या होता है बोलना ओके friends आते हैं contradict फर्स्ट वर्ड है हम लोग का contradict to express the opposite of to express the opposite of opposite किसी को पॉजिट को एक्सप्रेस करना ओके friends opposite के तरफ एक्सप्रेस करना आपने है वो contradict करना prediction prediction आते हैं देख लेते हैं a statement एक a statement for telling the future एक ऐसा statement जो future के चीजों को बताता हो उसको क्या बोलेंगे prediction प्री मिन्स पहले क्या होता है प्री मिन्स प्री देखो प्री लगाए ना यहां पर प्री यूज हुआ है ना प्री मिन्स पहले होता है फ्यूचर के बातों को पहले बता देना a statement for telling the future next word dictate dictation हम लोग लिखते हैं ना बच्पन में हम लोग बहुत ज्यादा dictation हम लोग लिखते थे मिन्स क्या मिन्स कोई बोलता हो और आप उसको लिखते हो उसको क्या बोलता है dictation तो मिन्स dictate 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 क्या हो गया to speak out to speak out loud for another person to write down किसी दुसरे के लिए आप बोलो और वो लिखे उसको क्या बोलेंगे dictate करना आते हैं friends next domain क्या है domain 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 में सुता है master किसी चीज में बहुत ज्यादा experience होना उस चीज का master होना आते हैं friends word पे dominate पहला word domain से क्या बना dominate to be the master of किसी चीज में बहुत ज्यादा master होना dominant dominant करना कि ओके friends आते हैं domineering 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 हम लोग का next word है जिसका मतलब होता है excessive controlling excessively controlling कि चीज पर बहुत ज्यादा control होना अपना बहुत ज्यादा experience होना आप उसमें master हो ओके आप उसमें master हो आपको उसमें कोई निपिजह कर सकता ओके friends next आते हैं predominate देखो यहां पर फिर से जिए प्री मिन्स पहले कुछ पहले आते हैं देखते हैं क्या बोला to have more power than others to have more power than others दूसरों के मताबिक आप में power बहुत ज्यादा है उसके बहुत बहुत ज्यादा है उसके बहुत बहुत ज्यादा है इतनो इतनो मिन्स रेस रेस मिन्स क्या होता है पता है रेस मिन्स दोड़ना भी होता है एंड जाती भी होता है जाती ओके लाइक ना कास्ट रेस कास्ट ओके फ्रेंड्स तो इतनो मिन्स क्या हो गया रेस और पीपल रेस एंड पीपल तो इतनी इतनी का मतलब क्या हो गया प इतनिक अंतलब क्या हमगा प्ससलिट एक रिखेवर्ड पडिकलर पीपल को इंडिकेट करना आस गोげ्द्वास लोग फ्लसलिट्ट एंच्ट आते हैं यह वड़ बेनेरेट क्या बोलेंगे ethnocentric focusing on the ethnicity of people focusing on the ethnicity of people people के ethnicity पर जो भी people वो group है उस पर ना focus करना उस पर focus करना क्या बोलेंगे ethnocentric centric देखो centric यहां use गुए ना means केंदरित करना उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान लगाना उसो क्या बोलेंगे ethnocentric आते हैं फ्रेंट स्नेक ethnoology देखिए फ्रेंट्स यहां पर ethno ethno plus logy logy मतलब मैंने अपने previous root word में बताया था कि logy मतलब हो गया study of something wait a study of something okay friends तो यह आप ना भूलें तो जिस भी कोई word के end में ethno logy sorry logy हो इसका मतलब क्या study of something के बारे में कुछ बोल रहा है वो तो ethno logy का मतलब क्या हो गया the science of people or race वो science वो science जो people कोई particular people या जाती के बारे में बात करता हो उसको क्या बोलेंगे ethno logy okay friends next word पे हम लोग आते हैं funct क्या बोलेंगे funct funct या funct जो भी हम लोग pronounce कर सकते हैं अपने memorize के recording जिससे हम लोग को याद रहा है आते हैं friends perform performance देना अपना काम करना उस पर काम करना word पे आते हैं friends defunct no longer working or life no longer working or life बहुत ज़्यादा टाइम से काम ना करना okay friends और no alive alive ना रहना okay friends आते हैं function next word है function function to work or perform a role to work function बोलता है ना function इस चीज़ का function क्या है means role क्या है यह जो perform करने का rule क्या है इसका काम क्या है हम लोग बोलते हैं ना उसी को दे function function आते हैं malfunction friends जभी word के starting में हम लोग a में il लगाएं है means यह negative sound करेगा जैसे nutrition होता है ना nutrition nutrition अगर इसमें अगर हम a में il लगा दिएं तो malnutrition means co potion हो गया क्या हो गया co potion nutrition मतलब potion and malnutrition मतलब co potion तो यह negative word sound करता है तो आप लोग इसको ध्यान में रखें तो malfunction means क्या हो गया to fail to work correctly to fail to work correctly आते हैं friends next में hetero hetero means different और other hetero means क्या हो गया different की से अलग रहना और other तो first word हम लोगा बना hetero genius hetero genius hetero genius made up of unrelated parts made up of unrelated part जो की part match नहीं करता हो unrelated हो उससे अलग हो उसको made up करना उसको बनाना आते हैं friends hetero hetero names हम लोग ने अभी तक पढ़ा acronyms acronyms synonyms antonyms अब क्या हम लोग पढ़ेंगे hetero names तो hetero names का क्या हो गया मतलब words words with same spelling but different meaning word with words with same spelling but different meaning वो words वो words जो same रहें but same spelling रहें but meaning उसका different for example मैं बता रहा हूं k i t e kite kite means क्या होता है पतंक जो हम लोग उड़ाते हैं मकर संक्रांती के तेभार पर वो और फिर kite k i t same as spelling है kite and kite same as spelling है इसका मतलब चील होता है चील चील एक पक्ची है एक bird है okay friends तो इस परकार से बहुत सारे word रहते हैं उनको क्या बोलते हैं heteronyms heteronyms आते हैं friends next word पे heterodox not confirming not confirming to traditional belief traditional belief पे confirm नहीं है वो विश्वास नहीं करता है confirm वो traditional जो भी प्राचें जो भी उसका traditional things हैं उस पर वो विश्वास नहीं करता है उसको क्या बोलेंगे heterodox आते हैं फ्रेंट नेस्ट हिस्टो हिस्टो इसका मतलब क्या होता है टीसू टीसू जब भी हिस्टो का word यूज हम लोग करेंगे means होता है टीसू ओक्या फ्रेंट्स आते हैं words पे histology मैंने बताया था logy means study of something then histology means study of microscopic structure of tissue टीसू जो भी microscopic structure of tissue उत्तक टीसू मीन्स होता है उत्तक बहुत सारे कोसिका बहुत सारे cells को combine करके उत्तक बनता है उत्तक बनता है टीसू बनता है तो वह टीसू को जिस microscope के जरीए हम लोग उसका study करते हूं तो क्या बोलेंगे हम लोग histology नेश्टा आते हैं histochemistry histochemistry देखिए histo plus chemistry means chemistry से रिलेट रखने वाला okay friends तो study of chemical constitution of cell and tissues means वो chemically bond या वो chemical का study करना जो की cells and cells and tissue से रिलेट रखता हूं उसको क्या बोलेंगे histochemistry आते हैं friends next 10 number 10 number हम लोगा है hyper क्या है friends hyper hyper means too much too much too much excessive बहुत ज्यादा excessive beyond उसके पार ओके फ्रेंट्स तो hyper active क्या हम लोगा word है hyper active very restless very restless without आराम के उसको क्या बोलेंगे हाइपर एक्टेव, next friend आते हैं words पी hyper critical, एकटर उसकाइल क्रिटिकल तू क्रिटिकल बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो जाना बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो जाना ओके फ्रेंट्स नेष्म्ट आते हैं, हाइप टेंशन बोलते हैं गाें पर टेंशन ये हाइपर यह यादा हो जाता है माने बहुत ज्चिस मतलब गुरसा हो जाता है इसको तो Part κ परतेंशन मिंस एबहुत नोरमल परेसर से बहुत ज्यादा और उसको क्या बोलेंगे आप पर टेंशन. नेस्ट And Last रूटो वर्ड अब भीनेशन ऑब दिस सेशन दाट इस इण्फरा क्या वर्ड है क्या मिन्स बिनेत क्या मिनद सावं ऑब्रो ओके फरेंड्स मिन्स लाइक बिलो ओके आधे हैं इस पर कौन-कौन सा वड़्न हम Лुँका बन सकता है infrastructure बोलते हैं ना कि इंडिया का infrastructure बहुत ज्यादा अच्छा है इसका infrastructure क्या रहना चीए means underlying framework of a system कोई system का माल लीजिए यह government है यह government है तो government का system का framework कैसा है उसका frame कैसा है उसको क्या बोलेंगे infrastructure structure ओके फ्रेंड्स नेक्ष्ट है infrared इन फ्रेंड इन फ्रेंड इसका means क्या होता है इसका मतलब क्या होता है बीलो दा regular light spectrum बीलो दा regular light spectrum फ्रेंड्स आज इसे सेशन में हम लोग ने 11 रूट वर्ड को डिस्कस किया है इससे पहले चार पार्ट हैं पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 पार्ट 4 आप उसको विजा कर देखो कि आपका जो vocab power है उमीद करता हूँ बहुत ज़्यादा अच्छा होगा इस सेशन को देखने से और आप एक particular note बनाओ जिससे आप भूलना पावर और इसे बार-बार यूज करो comprehensive में यूज करो sentence बनाओ इस पर और बार-बार लिख लिख के अब practice करो यह banking cds एंड बहुत सारे ssc के exam में ssc cgl cpo में भी यह आया है तो friends बहुत सारे मैंने वीडियो अप्लोड किया है competition exam के लिए जो की मेरे playlist में है अब जाकर उसे देख सकते हैं enjoy कर सकते है